हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Samrat Education में। दोस्तों, इस वीडियो में आप लोगों को एपीजे अब्दुल कलाम के जीवन के नैतिक और नैतिक मूल्यों पर चर्चा के बारे में बताऊंगा, जो कि दोस्तों एग्जाम के लिए वेरी महत्वपूर्ण है, बहुत ही महत्वपूर्ण है और एग्जाम में पूछा जा सकता है। इसलिए मैंने इस वीडियो में आप लोगों को उसके बारे में बताने की थोड़ी कोशिश की। थोड़ा जल्दी बताएंगे, जल्दी जल्दी, क्योंकि समय बहुत कम है। तो चलिए शुरू करते हैं। भारत के राष्ट्रपति के तौर पर एपीजे अब्दुल कलाम को कोई भी भूल नहीं सकता। उनकी सादगी लोगों के मन को छू जाती थी। बच्चों से कलाम साहब बहुत प्यार करते थे। उनका नाम अबुल पाकिर जैनुलाब्दीन अब्दुल कलाम था। दोस्तों, मैं सिर्फ पढ़ूंगा, आप लोग समझिएगा, जहाँ समझाने वाली बात होगी मैं वहाँ पर समझा दूंगा। वे भारत के ग्यारहवें राष्ट्रपति थे जो साल 2002 में इस पद पर नियुक्त किए गए थे। कलाम साहब का जन्म तमिलनाडु के रामेश्वर में हुआ था। इनके पिता एक स्थानीय मस्जिद में इमाम थे और उनकी माँ हाउसवाइफ थी। चार भाइयों और एक बहन में कलाम सबसे छोटे थे। अपने भाषण में कलाम साहब ने कई बार परिवार के महत्व, परिवार के साथ रहने की बात कही थी। साथ ही वे पेरेंट्स और बच्चों के लिए भी अलग-अलग सलाह देते रहते थे। यहाँ हम आप लोग आपको कलाम साहब द्वारा दी गई कुछ पेरेंटिंग एडवाइस के बारे में ही बता रहे हैं। तो दोस्तों, जो उन्होंने एडवाइस दिया उसी को दोस्तों इनका नैतिक मूल्य कहा गया है। तो चलिए देखते हैं क्या बताया इन्होंने। अपनी ऑटोबायोग्राफी विंग्स ऑफ फायर, दोस्तों इनके द्वारा एक ऑटोबायोग्राफी इनका है, में डॉक्टर कलाम ने सोशल ह्यूमन के हर एक पहलू को छुआ है। इस किताब से लोगों को ज़िंदगी के कई पाठ सीखने को मिलेंगे। डॉक्टर कलाम ने अपनी पुस्तक में लिखा है, हर बच्चा कुछ खास विशेषताओं के साथ एक विशिष्ट सामाजिक, आर्थिक और भावात्मक वातावरण में पैदा होता है। कलाम साहब ने क्या कहा है? कलाम साहब ने कहा है हर बच्चा कुछ खास विशेषता के साथ एक विशिष्ट सामाजिक, आर्थिक और भावनात्मक वातावरण में पैदा होता है और कुछ खास तरीकों से उसकी परवरिश की जाती है। कुछ खास तरीकों से उसकी परवरिश की जाती है। ईमानदारी और धार्मिकता के दृढ़ विश्वासी, दोस्तों यहाँ से उनका जो नैतिक मूल्य शुरू होता है। ईमानदारी और धार्मिकता के दृढ़ विश्वासी डॉक्टर कलाम ने कहा था कि बच्चों को शिक्षा के साथ जीवन के मूल्य सिखाने चाहिए। बच्चों को शिक्षा के साथ जीवन के मूल्य सिखाने चाहिए, humanvalue सिखानी चाहिए। अपने आप पाँच से सत्रह साल की उम्र के बच्चों को जीवन के अच्छे मूल्य सिखाएं और उन्हें हर धर्म का आदर करने की प्रेरणा दें। तो जो अब्दुल कलाम साहब थे वो सभी धर्म के प्रेरणा देते थे और सभी धर्म को आप पालन करते थे। उन्होंने हमेशा बच्चों के नैतिक मूल्य को विकसित करने की बात की है और उसमें नैतिक नैतिक नेतृत्व पैदा करने पर जोर दिया है। माता पिता और शिक्षकों को बच्चों में नैतिक नेतृत्व पैदा करना चाहिए। कलाम साहब की माता को सलाह थी कि उन्हें अपने बच्चे को रोज़मर्रा की परिस्थितियों के जरिए सही और गलत के बीच का अंतर समझाना चाहिए। दोस्तों, कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कि थोड़े गरीब होते हैं, लेकिन अपने बच्चों को सभी खुशी देना चाहते हैं, सभी ऐशो आराम की ज़िंदगी देना चाहते हैं। तो दोस्तों उन्होंने बताया, अपने माता जी से कहा था कि जैसे आप लोग रोज़मर्रा की ज़िंदगी गुजारते हैं, वैसे भी अपने बच्चों को भी उसी प्रकार की शिक्षा देनी चाहिए, उसी प्रकार का वैल्यू सिखाना चाहिए। अपने बच्चों को सिखाएँ कि उसी तरह की परिस्थिति में कैसे व्यवहार करना चाहिए। इससे आपके बच्चे अपनी ज़िंदगी में आत्मनिर्भर बनेंगे और उन्हें समझ आ पाएगा कि उन्हें कब और कैसी परिस्थिति में किस तरह का व्यवहार करना चाहिए। कलाम साहब पेरेंट्स से यही कहना चाहते थे कि उन्हें अपने बच्चों को परिवार के साथ रहने, शिष्टता से बात करने, हर धर्म का आदर करने और जीवन के सही रास्ते पर चलने की सीख देना चाहिए। कलाम साहब ने क्या कहा था पेरेंट्स से? पेरेंट्स मतलब दोस्तों कोई बच्चा उसके माता पिता होते हैं। उन्होंने बताया था कि अपने बच्चों को परिवार अपने बच्चों को परिवार के साथ शिष्टता से बात करने पर, परिवार के साथ दोस्तों नहीं, सबके साथ शिष्टता से बात करने पर, धर्म धर्म का आदर करने पर और अच्छी जीवन के राह पर चलने के लिए सीख दीजिए। इससे ना सिर्फ बच्चे और आपका परिवार बल्कि देश का बल्कि देश का भी कल्याण होगा, क्योंकि यही बच्चे बड़े होकर एक युवा समाज का निर्माण करेंगे और इनकी मदद से देश और समाज में जागृति और एकता पैदा होगी। तो दोस्तों मैंने इतना बताया, आप लोगों को पूरे थ्योरी के दिखा दिया। इसमें निचोड़ क्या निकला? इसमें निचोड़ यह निकला कि अब्दुल कलाम साहब ने बताया कि आप लोग अपने बच्चों को पाँच से लेकर सत्रह साल के बच्चों को शिक्षा के साथ साथ नैतिक जीवन के बारे में भी बताएँ और उन्हें परिवार के साथ और अन्य लोगों के साथ शिष्टता से बात करने के लिए बताएँ, अच्छी राह पर चलने के लिए उन्हें निर्देश दें और उन्हें जैसे आप रोज़मर्रा की ज़िंदगी अपना जीवन ये व्यतीत कर रहे हैं, वैसे उन्हें भी रोज़मर्रा के जीवन व्यतीत करने के कराएँ और ताकि उनको समझ में आए कि किस स्थिति में हमें कैसे रहना चाहिए, जिससे वो आत्मनिर्भर बन सकेंगे। तो अब्दुल कलाम साहब ने यही नैतिक मूल्य पर चर्चा की थी और यही बताया था। तो दोस्तों क्वेश्चन लॉन्ग टाइप में आ सकता है कि एपीजे अब्दुल कलाम के जीवन के नैतिक और नैतिक मूल्य पर चर्चा कीजिए। तो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। जय हिंद।